लास्ट वीडियो में देखा था एनालेसिस ऑफ वीडियो मार्केटिंग इस वीडियो के अंदर हम देखे ये गूगल एनालेटिक्स गोगल एनलेटिक्स क्या है? जैसे हम सब ने गोगल एनलेटिक्स का नाम तो सुना होगा उसके नाम पर से मिलगता है कि बहुत ही एक complicated tool होगा बट रियली गोगल के तरफ से हमें support करने के लिए बहुत ही easy tools हमें provide किया गया है जैसे कि बहुत सारे लोगों के mind में question होता है कि अगर मैं अपनी website को online कर दूँ और online करने के बाद अगर मैं बहुत सारे marketing campaigns run कर रहा हूँ तो उन marketing campaigns से मुझे कितना result मिल रहा है या फिर कितने number of user अभी right now मेरी website को use कर रहा है तो वो मैं वैसे नहीं जान सकता हूँ बढ़ गोगल analytics के थूँ यह सब चीज़े बहुत ही easy हो जाती है जैसे कि google analytics एक free service प्रवाइड करने वाला google की दौरा प्रवाइड करने वाला एक tool है जो बहुत सारी statistical information हमारे लिए generate करता है जैसे कि हमारी website पे जो user आते हैं वो कौन से page को use करते हैं वो कौन से device को use करते हैं वो कौन से location से belong करते हैं तो यह सभी चीज़े हम google analytics के अंदर दे सकते हैं और इसकी मज़ेदार बात यह है कि यह totally free है इसके लिए हमें कोई भी payment देने के जरूवत नी है और इसको use करना और इससे अपनी website को भी integrate करना बहुत ही easy चीज़े अब यह चीज़ बहुत ही आसान तरीके से कर सकते हो तो चलो देखते हैं कि हम google analytics में क्या क्या चीज़े देखेगे सबसे पहले google analytics आपको क्या चीज़ प्रवाड करता है जिससे कि आप देख सकते हो यह पूरा एक overview real time overview का tab है जहाँ पर आप देख सकते हो कि कैसे आपको एक report दिख रहा है यहाँ पर right now one user दिख रहा है तो for example जिनने number of user आपकी website को use करे होगे वो यहाँ पर देख सकते हो अभी यह page पर desktop की मदद से कोई बंदा इसको use कर रहा है अभी बंदा जो एक website के लिए decision लेना चाता है जिसको यह जानना है कि मेरे number of user है वो कौन जा page को like करें वो हर कोई बंदा यह analytics को use करता है online campaigns and other marketing efforts could be offline यह सब चीजों के लिए हम Google Analytics को use कर सकते है Google Analytics के overview के बारे में अगर मैं बात करूं तो हमें क्यों analytics use करना चाहिए तो सबसे पहले तोटली फ्री है मैं अल्रडी पहले आपको बता चाहिए हूँ easy to implement and use analyze online and offline effort map to business goal and KPIs यानि आपको अपने business के जो goals है और जो आपने एक milestone decide किया है आप वहां तक पहुँचे या नहीं पहुचे अगर वो समझ ना है और उसके लिए data को analyze करना तो आप गूगल analytics के जरिए बहुत easy तरीके सका सकते हो improve efforts by reviewing and analyzing the data यानि हम बहुत सारे data उसको analyze कर सकते हैं उनको review करके हमारी जो पुरानी गलती वाली effort थी उसको resolve करके हम नई efforts में उसको convert कर सकते लिंक विट एडवर्ड जैसे हम जानते के अडवर्ड के अंदर हम बहुत सारे campaign बनाते हैं बहुत सारे marketing activity करते हैं तो उन marketing activity का क्या result है वो जानने के लिए हम analytics को AdWords से integrate कर सकते हैं जैसे में पता चलेगा कि हमारे AdWords के अंदर जो भी campaign रन किया उसका क्या result हमें प्रोवाइड करेगा जिस डेटा को आप रिव्यू कर सकते हो और आने वाले मंत की आपकी मार्केटिंग एक्टिविटी को प्लान कर सकते हो गुल एनलेटिक्स वाट डज़ डू वेबसाइट ट्राफिक वेर विजिटर्स कम फ्रॉम हाव दियार नाविगेट ओफ यह वेबसाइट बिहेवियर उनका वह कौन से रिसोर्स के थ्रू आ रहे हैं क्या डाउंलोडिंग कर रहे हैं वह कौन-कौन से पेज को व्यू कर रहे या फिर लॉगिन कर रहे हैं वह किस टाइब की एक्टिविटी आपकी वेबसाइट पर परफॉर्म कर रहे हैं तो यह सब चीज़े जाने के लिए हम बेसिकली गूगल एनलेटिक्स का यूज कर सकते हैं तो आईये चलो देखते हैं कि कुछ स्क्रीन चॉट की मतलब से मैं यहां पर आपको बेसिक पताऊंगा कि हम कैसे इसके साथ स्टाइट अप कर सकते हैं क्या क्या यह रिपोर्ट्स प्रोवाइड करेगा यह अभी तो मैं जैसे का आपको ओवर्व्यू दे रहा हूँ बट इसके बात के वीडियो में मैं आपको प्राक्टिकली ले जाऊंगा यह सब चीजों में तो अभी एक theoretical concept आप समझ लीजिए कि किस सरीके से इसके साथ आप account setup कर सकते हो और start up कर सकते हो तो सबसे पहले when you first time login into google analytics और उसके वो भी बहुत ही simple चीज़ है सिर्फ google में लिखो की google analytics और आपको एक login की link मिल जाएगी वहां से आपको अपने gmail का email id और password enter करके आप अंदर अंदर enter हो जाओगे उसके बाद आपको एक front page मिलेगा जहां पर आप account name website का नाम website का URL यनि किस website को आप integrate करना चाहते हो google analytics के साथ वो details आप provide करोगे उसके बाद जब submit करोगे तब आपको ऐसा tracking code मिलेगा what this tracking code यह बहुत important code है अगर आपको अपनी website को google analytics मे reports purpose से integrate करना है तो यह code बहुत important है जिस website का अपने यहाँ पर नाम दिया होगा उसी website और आपके gmail के account के integration के लिए एक code generate होगा जिसको यह code का जा अब यह code क्या होता यह code को रखना है उसके बाद जब वहां से सेव करके page में से बार निकल जाओगे फिर analytics में उस website के सारे reports आपको दिखना start हो जाएगा उसके बाद जब first time आप उस website के analytics में जाओगे तो यह kind of एक छोटा समने dashboard आपको दिखा है किस type का आपको dashboard मिलेगा यहाँ पर बहुत सारे front page पर ही आपको ऐसे reports मिल जाएगे जहांसे आप easy shortcut way में navigate कर सकते हो तो dashboard पर basically क्या कर चीज़ रहेगे sessions कि a session is a group of interaction that take place on your website we think give you time frame यह यह छोटे छोटे एक interactions होगे जो बहुत सारे sessions होगे जो आपको dashboard के तरह नविगेट कर सकते हो users the user metric indicate that the total number of unique visitor who have viewed and interact with your website कितने number of user ने आपकी website से interact किया है पेज उन लोग ने कौन-कौन से page को views किया है वह ज्यादतर कौन से page पे रुके थे वह सब चीज़े उसके बाद page and sessions and bounce rate bounce rate क्या होता है कि for example कोई भी user किस website पे जाएगा और उस website पे उसको उसके related content नहीं मिलेगा तो वह तुरंती वहा यानि traffic generate हुआ बड़ वेबसाइट पे कुछ operation perform करें उससे पहले ही वापस आ गया तो वह bounce rate का जाता है तो एक website का bounce rate जितना कम होगा उतना ही वह client को समझने में और service provide करने में successful हुई है ऐसा हम कह सकते है तो हम bounce rate जितना भी कम हो इसका ध्यान रखना है उसके बाद analytics reports के dashboard है जैसे मैं थोड़ा जूम करके आप अब बता दा हूँ dashboard shortcuts intelligence event real-time audience acquisitions and behavior and last conversations तो यह वह in-depth reports है जो आपको analytics में mainly समझना है और आप अपनी website का analytics इन reports के जरिए कर सकते हो तो सबसे पहले dashboard है जिसमें मैंने आपको बता दिया कि basic shortcuts सारे reports आप navigate कर सकते हो उसके बाद shortcuts remember your settings so you don't have to reconfigure a report each time for example मुझे कोई custom type का report से फिर कोई ऐसा report से जो मुझे बहुत ही frequently use करना पड़ता है तो मैं उसके shortcuts बना थे desktop पर डाल दूँगा तो मुझे बार-बार फिर वो menu में जाके उस report को बनाना नहीं पड़ेगा configure नहीं करना पड़ेगा वो shortcut के त्रों में उस report को use कर सकता हूँ उसके बाद intelligence event for example intelligence event क्या होता है intelligence event monitor your website traffic to detect significant statistical variations और generate a alert when those variations occur for example अगर मैं चाता हूँ कि मेरी website पे 1000 यूजर आ जाए और उसके बाद मुझे एक alert मिलनी चाहिए मुझे reports wise मिलना चाहिए कि आपकी website पे 1000 लोग आ गए तो वो उस time की मैं कोई event setup कर सकता हूँ जब वो event complete हो जाएगी तो मुझे एक alert मिलेगी activity perform हो रही है कितने number of user आये है login करने के बाद और कितने time तक वो लोग रुके है मेरी website पे वो सब चीज़े में real time के अंदर देख सकता हूँ तो kind of हम कह सकते हैं कि जब हम analytics के साथ startup करेगे तो हम dashboard navigate कर सकते हम बहुत सारी shortcuts को navigate कर सकते है जिसके तुरों बहुत सारी statistical information और reports को हम go through कर सकते हैं उसके बाद बहुत सारी intelligence intelligence event जैसे मैं आपको अल्रेड़ी बता चुका हूँ real time reports real time reports का मतलब होता है कि कितने नए लोग आपकी website पे आये हैं कितने पुराने लोग written हो कि आपकी website पे हो कितने time तक आपकी website पे रुक रहे हैं वह concept page को ज्यादा like कर रहे है वह सब चीज़ा आप यहां पर देख सकते हो उसके बाद audience audience means your user how your user coming to you कैसे आपका user आपकी website तक आ रहे है वह कौन से resource के थूँ आ रहे है वह organic way में आ रहे है कि आपको यहां पर मिल रहे है एक user आपकी website पे आया और मानलो कि वह ज्यादा टाइम रुके बीना ही वहां से निकल गया यह वह उसने आपकी website की link चोड़ दी तो उसको bounce rate का जाएगा यू can see here bounce rate users page views page sessions कितने time तक वह रुका है तो everything you can see in graph wise and in report patterns you can go in depth आप इसमें depth में भी जा सकते हो और इसको analyze कर सकते हो अब audience report के अंदर बहुत सारे अलग अलग तैब दिये के जैसे कि demographic information में यह जा सकता हो कि मेरा user कौन सी age का है कौन से gender का है उसका main interest area कौन सा है जिसे interest tap के through for example अगर मैं Amazon पर जा रहा हूँ और मैं ज्यादतर electronics item को search कर रहा हूँ तो वो मेरा एक interested area बन जाएगा जो फिर electronics area में अगर कोई offers आएगी तो Amazon मुझे वो interest वाला user count करके मुझे marketing करेगा फिर मैं geographical information कि जैसे मैं कौन सी language को prefer कर रहा हूँ मैं कौन सी location से belong कर रहा हूँ मेरा behavior क्या है वो behavior management कितना है and everything you can observe by the behavior उसके बाद वो कौन सी technology कौन सी operating system के थूँ कौन से configuration के PC के थूँ आप तक पहुंचा है mobile यानि वो कौन से device के थूँ आप तक बार बार आ रहा है custom tab के अंदर आप वो सारे data collect कर सकते हो जिसके थूँ आप बहुत सारी automatically details को track कर सकते हो benchmark के अंदर compare your site's performance to the previous result यह आप एक benchmark side कर सकते हो कि अभी यह मेरा result है और यह पुराना result है और मैं अभी current जो चल रहा है scenario उसके result को previous result से में compare करूँगा तो मुझे benchmarking मिलेगा उसके बाद है user flow ज्यादतर user का flow किसके थूँ आ रहा है users are come from how and what extent they are interacting with your site यह वह कहां से आ रहे और किस तरीके से वह आपकी website से interact करें उसको कहा जाता user flow तो इस type के user flow जैसे कि यहां पर दिखाए गया है यह report के अंदर Canada से कितने लोगे United States से कितने लोगे यह country wise है फिर वह सब लोग कौन से page पे है वह क्या चीज़े interact करें कौन से image कौन से functionality को check रहे वह सब चीज़े आपको report wise easy way में मिल जाएगी acquisitions acquisitions के अंदर हमें वह जाने को मिलेगा कि this report will give you the detail overview of where your traffic is originating from such as organic search or direct for example आपकी website तक लोग Google में directly search करके आ रहे और उसमें भी कि वह paid medium के थ्रूँ आ रहे कि वह free और organic way में आपके आप तक पहुंच रहे plus अपकी website का traffic source क्या है वह originate कहां से हो रहा है यानि लोग जो आपकी website तक आ रहे वह कौन से medium के थ्रूँ आ रहे whether they are coming from paid और whether they are coming from free mediums for example अगर मैंने AdWords में कोई campaign बना और campaign को follow करके कोई मुझे तक पहुंच रहे तो वह paid medium के थ्रूँ होगा अगर मैंने मेरी website के सिर्फ content रेक होगे कोई बंदा मेरी website तक आ रहे तो वह organic traffic का जाता है तो वह सभी related reports हम यहां पर देख सकते हैं उसके अंदर बहुत सारे tabs हैं जो हम in future में देखेगे के जैसे AdWords campaign के बारे में information यहां पर दी जाएगे search console tab, social tab जहां पर social media के थ्रूँ अगर users हमारे तक आरहे तो हम देख सकते हैं उसके बाद हम बहुत सारे behavior को observe कर सकते हैं and display what visitor do on your website यानि means के एक user आपकी website पर आतो गया बट अब वह concept page पर है वह क्या information को use कर रहा है वह क्या activity कर रहा है वह भी आप track कर सकते हो यह कितना wonder हो जाएगा अगर मुझे पदा चल जाएगी एक आने वाला user मेरी website पर क्या चीज़ को like कर रहा है तो मैं उसी चीज़ को ज्यादे improve करूँगा तो मुझे result मिलने के chances बहुत ज्यादा है तो यह behavior report के through हम वह चीज़ देख सकते हैं behavior के अंदर भी बहुत सारे tabs है जैसे कि मैं यह आपको zoom करके दिखाता हूँ कि behavior के अंदर हम देख सकते हैं site content, site speed, site search, event, publisher and overview यह सभी चीज़े हम website के related search कर सकते हैं और हम उसका behavior को observe कर सकते हैं उसके बाद देखो यहाँ पर लिखा है site speed, site search display and everything अब है conversions, in analytics, conversion simply means a certain action take by the user that important to your business for instant the completion of a purchase for example कि जैसे कि पूरा मैंने marketing किया है उसके through last में उसने like किसी product को search भी कर दिया, customer ने और वो product को उसने purchase भी कर दिया, सब action finish हो गया अब last में उसने after the ending process उसने कौन सी main process को follow किया है means क्या आप लिखा देखो, the analytics conversion simply means that the certain action taken by the user that important to your business last में वो जैसे कि मान लो कि मैंने product purchase कर ली, but last में मैंने review का option दिया कि rate this product, जो in future में आने वाले client को मेरे लिए काम में लगेगा, तो वो make sure कि वो action perform कर रहे है की नहीं कर रहे है, वो सब चीजह हम convergence के तुरू observe कर सकते हैं और report wise देख सकते हैं convergence के अंदर भी बहुत सारे हैं जिसमें हम goal set कर सकते हैं, e-commerce को observe कर सकते हैं convergence means क्या हम goals set करेगे तो हमें पता चलेगा कि हमारी website या फिर हमारा business किस तरीके से जा रहा है हमें वो जो targeted goals हमारे achieve हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हम उस level तक पहुंच पा रहे है कि नहीं पहुंच पा रहे हैं पर हमें जाना है तो हमें वो चीज के लिए गोल सेट करना है माल स्टोन हमें सेट करना है उसके बाद हम multi-channel funnel कर सकते हैं एंड लास्ट में attribution attribution allows you to assign the credit for sales and conversion to touch point in a conversion path तो गोल create करने के लिए create a new goal navigate to your goals इनी गोल को navigate करो and sign in to Google accounts and observe the reports तो इसके तुरू हम पूरा गोल बना सकते हैं selecting the admin tab and navigate to the desired account property and view and अब देख सकते हो यहां पर गोल का एक टैब दिया हो यहां सब गोल पर मैं क्लिक करूंगा set a new goal और यह सब यहां पर गोल साइट किये हुए तो यहां पर गोल का status दिखेगा कि recording अभी on है या off है यानि वह goal अभी working में है या नहीं है so this is all about the Google Analytics इस वीडियो में में देखा Google Analytics के बारे में next वीडियो के अंदर हम देखेगे Integrate a website with Google Analytics